हेलो students, गुड मॉर्निंग बच्चों। जैसे कि आपको पता है कि आपकी यूटी कंप्लीट हो चुके हैं, तो अब हम दोबारा से पढ़ाई स्टार्ट करते हैं। अब हम आगे का सिलेबस पढ़ेंगे। यूटी में जितना सिलेबस आ चुका है, है ना, जो चैप्टर्स आपके अभी रह गए हैं, जैसे जो चैप्टर्स आपके यूटी में नहीं आए हैं, तो जब भी आगे अभी एग्जाम होगा तो हम उसका दोबारा रिवीजन करेंगे। अभी फिलहाल हम उससे आगे का चैप्टर पढ़ते हैं। हमारे चैप्टर 4 तक hindi में कंप्लीट हो चुका था। आज हम चैप्टर 5 स्टार्ट करेंगे, that is लोमड़ी की बुद्धिमत्ता। ये एक स्टोरी है, तो सबसे पहले एक स्टोरी को रीड करेंगे अच्छे से, ठीक है। एक गांव में एक विद्वान ब्राह्मण रहता था। एक गांव में कौन रहता था? एक विद्वान ब्राह्मण। लोग अपना भविष्य जानने, घरेलू समस्याओं का समाधान पूछने व पूजा पाठ कराने के लिए उसके पास आते थे। आपने देखा ना, कोई जैसे पंडित जी वगैरह होते हैं तो उनसे सब लोग पूछने जाते हैं ना अपने सभी अच्छे काम के लिए, तो पूजा पाठ कराने के लिए या किसी भी ऐसे काम के लिए, तो उनके पास सभी लोग जाया करते थे। उनकी विद्वत्ता की चर्चा पड़ोस के गांव तक फैली हुई थी। मतलब उनकी जो वो इतनी महान थे कि उनकी चर्चा जो है वो पास के गांव वाले तक फैली हुई थी। वह अपनी आजीविका कमाने के लिए पड़ोस के गांव में भी आता जाता रहता था, है ना। जो ब्राह्मण था वो मतलब आजीविका मतलब उनका यही काम था, है ना, जैसे पैसे, पैसे कमाने के लिए, तो मतलब उनका ये काम था, ठीक है। जैसे जीवन बिताने के लिए लोग अलग अलग काम करते हैं, तो इनका काम क्या था? ये एक ब्राह्मण थे, इनका काम ये था कि वो ए, किसी के घर में या कोई भी ऐसे बुलाता था तो ये पूजा पाठ करना, सबके समाधान बताना, इस तरीके का। एक दिन वह जंगल के रास्ते पड़ोस वाले गांव जा रहा था। ब्राह्मण जो है वो जंगल के रास्ते पड़ोस वाले गांव में जा रहा था। तभी उसने वहां पिंजरे में बंद एक शेर को देखा। शेर ने उसे पास से गुजरते हुए देखकर कहा, हे ब्राह्मण, मतलब शेर ने बोला, मुझे पिंजरे से बाहर निकाल दो, मैं बहुत देर से भूखा हूँ। शेर ने कहा ये बात ब्राह्मण से। ब्राह्मण ने डरते हुए कहा, मैं तुम्हें बाहर नहीं निकाल सकता क्योंकि तुम तो मुझे ही खा जाओगे। शेर ने बड़ी दीनता से कहा, मैं तुम्हें वचन देता हूँ कि मैं नहीं खाऊंगा, बस तुम मुझे इस पिंजरे से बाहर निकाल दो। ब्राह्मण ने डरते डरते पिंजरा खोल दिया। पिंजरा खुलते ही शेर ब्राह्मण पर झपट पड़ा। ब्राह्मण घायल होकर वहीं गिर गया। तभी वहां एक लोमड़ी आ पहुंची।
उसने शेर और ब्राह्मण को बात करते हुए सुन लिया था। लोमड़ी मतलब चुपचाप सुन रही थी तो शेर और ब्राह्मण क्या बात कर रहे थे। लोमड़ी जानती थी कि पिंजरे से बाहर ही रहा तो उसकी जान को भी खतरा हो सकता है। मतलब वो जानती थी कि अगर शेर पिंजरे से बाहर आ गया तो ब्राह्मण की जान को खतरा हो सकता है। ब्राह्मण ने लोमड़ी से मदद मांगी। लोमड़ी ने ब्राह्मण की बात सुनकर कहा, भला जंगल का राजा इस पिंजरे में कैसे बंद हो सकता है? शेर लोमड़ी की बात सुनकर तुरंत पिंजरे में जा खड़ा हुआ। समझ में आया इसमें क्या कहा? ब्राह्मण ने लोमड़ी से मदद मांगी और लोमड़ी ने ब्राह्मण की बात सुनकर कहा, भला जंगल का राजा इस पिंजरे में कैसे बंद हो सकता है? तो शेर लोमड़ी की बात सुनकर तुरंत पिंजरे में जा खड़ा हुआ। लोमड़ी ने ब्राह्मण से फिर पूछा, यह तो ठीक है कि शेर पिंजरे में बंद था, पर क्या पिंजरे का दरवाजा ऐसे ही खुला हुआ था? यह कहते कहते लोमड़ी ने पिंजरे की कुंडी बंद कर दी। शेर पुनः पिंजरे में बंद हो गया। अब वह पछता रहा था। मतलब लोमड़ी तो चालाक होती है ना बहुत, उसने अपनी बातों में उलझाकर बातों में ऐसे कहा तो शेर वहां जाके खड़ा हो गया। उसने दिखाया मैं ऐसे खड़ा था, तो पिंजरा क्या ऐसे ही खुल रहा था, तो उसने कुंडी भी बंद कर दी। मतलब शेर वापस पिंजरे में बंद हो गया। लोमड़ी की बुद्धिमत्ता के कारण अब ब्राह्मण अपने आप को सुरक्षित पा रहा था। उसने लोमड़ी का धन्यवाद किया और तेज तेज कदम भरता हुआ अपनी मंजिल की ओर चल पड़ा। मतलब वो जहां पास के गांव में जा रहा था वहीं के लिए चल पड़ा। तो इस कहानी, हर कहानी से हमें एक शिक्षा मिलती है। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? धूर्त की बात पर कभी भरोसा नहीं करना चाहिए। मतलब अगर वो यहाँ पे धूर्त कौन हो गया? शेर। शेर की बात पर अगर वो भरोसा आ, कर लिया था उसने, ब्राह्मण ने, इसे उसने पिंजरा खोल दिया है ना। तो देखो अब हम इस चैप्टर से रिलेटेड यहाँ पर शब्दार्थ पढ़ेंगे। बुद्धिमत्ता क्या होती है? समझदारी। समझदारी से काम किसने लिया था? लोमड़ी ने। समाधान, हल, किसी भी चीज का सॉल्यूशन है ना। आजीविका, रोजी रोटी, मतलब अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए ना, है ना, जीवन चलाने के लिए। जीवन किससे चलता है? अपने खाने पीने की ये सभी जरूरतें पूरी करके। मदद, सहायता, सुरक्षित, भय मुक्त, मतलब डर से मुक्त। विद्वान, ज्ञानी, विद्वता, ज्ञान, दीनता, विनम्रता, पुनः, फिर या दोबारा, मंजिल जहां पहुंचना हो। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर ज्ञान कोश में दो लाइन दी है, लोमड़ी को जंगल का सबसे चालाक जानवर माना जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सबसे चालाक जानवर किसे माना जाता है, तो कौन है वो? लोमड़ी। शेर जंगल का राजा होता है, जंगल के सभी जानवर उससे डरते हैं। ठीक है, तो दो क्वेश्चन हो गए यहाँ पर कि जंगल का राजा कौन है? शेर। और जंगल का सबसे चालाक जानवर कौन है? लोमड़ी। ठीक है, तो आज हम बस इतना ही करेंगे कि हमने चैप्टर रीड कर लिया और इससे रिलेटेड शब्द अर्थ। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इससे रिलेटेड जो भी फिलअप्स हैं या क्वेश्चन आंसर है वो कंप्लीट कराऊंगी। आज के लिए इतना ही बच्चों, थैंक यू।